Hello friends, Somya's kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं handi pasta, जो कि बहुत ही Tasty बनता है। और ये देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, उतना ही Tasty बना है। आ रहा है ना मुंह में देखते ही पानी। बहुत ही Tasty, एकदम क्रीमी चीजी पास्ता बना है। handi pasta घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं handi pasta. Handi pasta बनाने के लिए सबसे पहले जैसे सिंपल पास्ता को उबालते हैं उसी तरीके से पास्ता को उबाल लेना है। मैंने पास्ता शेप ली है, आप चाहे कोई भी शेप ले सकते हैं। तो मैंने ये दो कप के करीब पास्ता को उबाल लिया है। पास्ता उबल करके तैयार हो गया है। गैस पे फ्राई पैन रखेंगे। थ्री टेबल स्पून के करीब बटर डाला है। आप चाहे तो आधा ऑयल और आधा मक्खन डाल सकते हैं, लेकिन मक्खन से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ ही साथ ही इसमें डाल देंगे प्याज, जैसे कि मक्खन जले ना। तो एक कप के करीब प्याज डाली है इसमें मैंने। प्याज को हल्का सा ट्रांसपेरेंट कर लेंगे। जैसे ही प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, साथ ही इसमें डाल देंगे कॉर्न, महीन कटी हुई गाजर और महीन कटी हुई शिमला मिर्च। ये अंदाजे से करीब one fourth cup one fourth cup सब्जियां हैं, इन सबको डाल देंगे, क्योंकि सब्जियों को बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है। मिक्स करेंगे सभी सब्जियों को। साथ ही इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून मैदा। साथ ही मैदा डालने से मैदा भी अच्छी तरीके से भुन जाएगी और सब्जियां भी भुन जाएंगी। गैस को मीडियम टू स्लो हीट पे कर देंगे मैदा को भूनते टाइम पे। सब्जियां मैंने थोड़ी ज़्यादा डाली हैं, आप थोड़ी कम भी डाल सकते हैं। मैदा अच्छी तरीके से भुन गई है, आप देख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे दूध। मैं एक कप के करीब दूध डाल रही हूँ पहले, क्योंकि हमें थोड़ी पतली सॉस चाहिए इसके लिए। और दूध को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और गैस को फुल फ्लेम पे कर देंगे। दूध में उबाल आ जाने देंगे। दूध में उबाल आने लगा है, आप देख सकते हैं। और मैं ये लहसुन और मिर्च को डालना भूल गई थी, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो कभी-कभी हो जाता है ऐसा। जो सॉस बनाई है उसको एक बाउल में कर लूँगी। ये देखिए, भगोने में मैंने सॉस को कर दिया है। पैन को गैस पे रख दिया है। थोड़ा सा मक्खन डालेंगे और लहसुन और मिर्च के पेस्ट को भून लेंगे। लहसुन और मिर्च हल्की सी गुलाबी हो गई है। अब इसमें जो सॉस बनाई थी ना वो डाल देंगे सारी और फिर से उबाल आने देंगे। अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार, अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। टेस्ट के अनुसार चिली फ्लेक्स डालेंगे या वन टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे। थोड़ी सी डालेंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग या मिक्स हर्ब या ओरेगेनो, जो भी आपके पास हो वो डाल सकते हैं। मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं सॉस थोड़ी सी थिक हो गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा थिक नहीं हुई। अब इसमें डाल देंगे प्रोसेस चीज़। ये दो क्यूब को मैंने ग्रेट कर लिया था। प्रोसेस चीज़ को सॉस में मिक्स कर देंगे। अगर सॉस थोड़ी सी गाढ़ी लगेगी तो इसमें थोड़ा सा दूध या पानी डाल सकते हैं। साथ ही वन फोर टी स्पून के करीब काली मिर्च डालेंगे और मिक्स कर देंगे। ये वाइट सॉस तैयार हो गई। अगर आपको white sauce pasta बनाना है तो आप इसमें बना सकते हैं, लेकिन मेरे को pink sauce pasta बनाना है तो अब इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, जो कि मैं घर पे बना करके रखती हूँ। ये homemade pizza pasta sauce है। साथ ही इसमें one and the half tablespoon tomato ketchup डालेंगे, मिक्स करते जाएंगे।
वन टीस्पून शेजवान सॉस डाली है, मिक्स कर देंगे। एकदम क्रीमी पास्ता बनाने के लिए आप इसमें फ्रेश क्रीम डाल सकते हैं या मेयोनीज़ डाल सकते हैं। मैं मेयोनीज़ डाल रही हूँ करीब वन फोर्थ कप और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मेयोनीज़ डालने से एकदम क्रीमी टेक्सचर आएगा पास्ता का। जैसे मार्केट में मिलता है ना पास्ता, बिल्कुल वैसा ही पास्ता बनेगा, बहुत ही Tasty पास्ता बनेगा। एक बार आप ज़रूर बना करके देखें। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं कमेंट ज़रूर करें। मुझे आपके प्यार और आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ सपोर्ट करें। पिंक सॉस बन करके तैयार हो गई है। अब इसमें डाल देंगे पास्ता। अगर आपको सारा पास्ता और सारी सॉस यूज़ करनी है तो आप एक साथ मिला सकते हैं। अगर आपको थोड़ा थोड़ा करके बनाना है तो सॉस को आप एक बाउल में निकाल लें। उसके बाद जितना पास्ता बनाना है उस हिसाब से सॉस को लें और उसमें पास्ता को मिलाएं। तो मैं आधी सॉस को यूज़ करूंगी, आधी सॉस बाद में यूज़ करूंगी। तो आधी सॉस को मैं फ्राई पैन में रहने दूंगी, आधी सॉस को मैं बाउल में कर दूंगी। अब आधा पास्ता सॉस में डाल देंगे। पास्ता को सॉस में मिक्स कर देंगे। मुझे थोड़ी सी सॉस कम लग रही थी तो मैं थोड़ी सी सॉस और मिला दे रही हूँ और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। पास्ता सॉस में अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे। अब हांडी में पास्ता को भरेंगे। ये देखिए मैंने एक हांडी ली है इस तरीके से। हांडी में पास्ता को इस तरीके से भर देंगे। पहले आधी हांडी को भरेंगे इस तरीके से पास्ता से। ये मोज़रेला चीज़ है। अब जो आधा पास्ता भरा है उसके ऊपर डालेंगे चीज़। अब इसके ऊपर फिर से पास्ता को भर देंगे ऊपर तक। अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप एक भगोने में थोड़ा सा नमक डाल करके और उसमें फॉइल पेपर से पास्ता को ढक करके या प्लेट से पास्ता को ढक करके, मतलब हांडी को ढक करके और पकने के लिए रखते हैं। चीज़ के मेल्ट होने तक पका लें, जैसे कि केक वगैरह पकाते हैं ना गैस पर, सेम उसी तरीके से। और अवन में पका रहे हैं तो चार से पाँच मिनट में जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाती है अच्छी तरीके से। मैं अवन में चीज़ को मेल्ट करूँगी। ये देखिए ऊपर तक पास्ता को भर दिया है। ऊपर से डाल देंगे खूब सारी चीज़। ऊपर से चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देते हैं थोड़ी सी। चीज़ के मेल्ट होने तक अवन में बेक कर लेंगे। ये देखिए पास्ता बन करके तैयार हो गया। चीज़ अच्छी तरीके से मेल्ट हो गई है, हल्की सी गुलाबी गुलाबी सी भी दिख रही है। ओवन में चीज़ को मेल्ट होने में चार से पाँच मिनट लगे हैं। अब आपको मैं दिखाती हूँ कितना चीज़ी और कितना क्रीमी पास्ता बना है। ये देखिए कितनी चीज़ आ रही है, देखिए कितना यमी लग रहा है ना, वाह, देखते ही खाने का मन करे ऐसा पास्ता बन करके तैयार है। बिल्कुल मार्केट से भी अच्छा पास्ता बन करके तैयार हुआ है। आप कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई recipe देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।